नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel Sanu gk zone में। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं बिहार ANM के बारे में। तो हमारा जो पिछला वीडियो आया हुआ था आप लोगों के समक्ष, तो हम जो न्यूज़ अपडेट आपके सामने लाए हुए थे जिसमें ANM का रिजल्ट से रिलेटेड था, फिर कोर्ट का अपडेट आया हुआ था, पटना हाई कोर्ट का जो अपडेट था। तो आज हम और उस पर चर्चा करेंगे कि क्या ANM की वैकेंसी रुकेगी या वो हाई कोर्ट का जो डिसीजन है वो डिसीजन मान्य होगा या फिर उसी डिसीजन पे कोई सुप्रीम कोर्ट का नया निष्कर्ष निकलेगा। तो हम आपको जानकारी के लिए बतला दें कि बिहार ANM का जो मामला था वो पटना हाई कोर्ट में पहुंच चुका था, यानी कि ये ANM का जो मामला था यह ANM का मामला पटना हाई कोर्ट में पहुंचा। फिर पटना हाई कोर्ट से जो डिसीजन निकल के सामने आया उसके बाद ये मामला पहुंचा आपका सीधा सुप्रीम कोर्ट में। तो हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में गया, फिर सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद एसएलपी दायर किया गया। एसएलपी नंबर क्या है, सुप्रीम कोर्ट में जो अभी एसएलपी निकला है, उसके बाद जो हियरिंग होने वाली है और जो डिसीजन है हाई कोर्ट का, उस डिसीजन के बाद अभी आगे सुप्रीम कोर्ट में क्या होना है, आज हम इसी बिंदुओं पे चर्चा करेंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, हम सभी पहलुओं को बार-बार देखते हैं और जो निष्कर्ष निकल के सामने आता है तभी हम आपके समक्ष कंटेंट लेकर के आते हैं। तो आज हम इसी कंटेंट पे चर्चा करेंगे कि ANM की बहाली क्या रुकेगी या आगे जो जजमेंट आएगी सुप्रीम कोर्ट की, तो वो जजमेंट कब आना है, हियरिंग कब होना है, तो इसी पे हम चर्चा करेंगे। तो चलिए आज हम बात करते हैं। तो आपको हम जानकारी देते हुए चले कि एक जो ANM का जो निष्कर्ष निकला हुआ था, जिसमें हम आपको बतलाए हुए थे कि 10,709 जो ANM की बहाली है उसका जो रास्ता है वो साफ दिख रहा था हाई कोर्ट के डिसीजन के बाद। जो हाई कोर्ट का डिसीजन था कि 10,709 जो पद है ANM का, उस ANM की बहाली प्रक्रिया में जो है वो पटना हाई कोर्ट ने जो निष्कर्ष निकाला था, जो 18 अप्रैल को सभी मामलों के साथ सुनवाई के बाद अपना आदेश सुरक्षित कर लिया था और 18 अप्रैल के सभी एक साथ सुनवाई के बाद जो है कोर्ट ने सुरक्षित कर लिया था फैसला, और फैसले के बाद पुराने नियम के तहत जो है ANM के पद पे बहाली होगी, जो फैसला निकला। और बहाली प्रक्रिया के बीच ही सरकार ने नियमों में किया था बदलाव, यानी कि जो बहाली प्रक्रिया थी उस बहाली प्रक्रिया जो पहले से होते हो रही थी कि जो ANM का जो वैकेंसी प्रोसेस था, उस प्रोसेस में गवर्नमेंट का जो कहना था वो अपना नियम बदलाव किया था, लेकिन उस बदलाव के बावजूद भी हाई कोर्ट का जो फैसला आया, उस फैसले में हाई कोर्ट का साफ तौर पे कहना था कि जो पुराना नियम है उसी नियम के तहत ANM को क्या करना है तो बहाल करना है। तो ये तो निष्कर्ष निकला। फिर आगे क्या हुआ कि ये मामला हाई कोर्ट के डिसीजन के बाद जो है तो पकड़ लिया और कई सारे पक्षों के बीच मतभेदों के कारण से ये मामला चले गया हाई कोर्ट से सीधे आपका दिल्ली सुप्रीम कोर्ट में। और सुप्रीम कोर्ट में कई सारे पेटिशनर जो है शामिल हुए हैं और वो एसएलपी नंबर कई का अभी तक पेंडिंग भी है और एक दो ऐसे भी हैं जो अभी प्रोसेस में है और एक ऐसा भी केस है जिसका एसएलपी नंबर जारी किया गया है और स्टेटस अभी उसका पेंडिंग है, जिसका हियरिंग है जो है वो आपको जुलाई में लगभग लगभग जो है हियरिंग होना तय हो चुका है। तो हम आपको बतलाएं कि वो पेटिशनर कौन है, तो बतला दें हम आपको, जानकारी देते चले हम आपको कि यहाँ पे आप देख सकते हैं डायरी नंबर दो तीन पाँच एक पाँच दो हज़ार चौबीस, case number S L P C number जो है, पेटिशनर नेम आप यहाँ पे देख सकते हैं पूजा कुमारी, रिस्पोंडेंट नेम जो है यहाँ पे अर्चना कुमारी है, स्टेटस है इसका पेंडिंग और एक्शन जो है अभी व्यू पे है। तो ये था एक मैटर। और दूसरा जो मैटर है हम आपको बतला दें, तो दूसरा मैटर हमारा ये था कि जिसका डायरी नंबर आप यहाँ पे देख सकते हैं दो तीन आठ एक आठ दो हज़ार चौबीस, पेटिशनर नेम यहाँ पे डिम्पल कुमारी दिखा रहा है और रिस्पोंडेंट नेम में अर्चना कुमारी है और स्टेटस जो है पेंडिंग है और इन्हीं का जो एसएलपी नंबर जो है अभी जारी कर दिया गया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वही है Supreme Court of India the status of case with diary number two three eight one eight दो हज़ार चौबीस एंड केस टाइटल जो है, कॉज टाइटल यहाँ पे जो है Dimple Kumari versus Archana Kumari is registered with registration number S L P C number जो है उसका zero one two four three zero दो हज़ार चौबीस जो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो हम इसी मुद्दे पे बात कर रहे थे कि अगर कोई वैकेंसी आती है और बिहार की अगर वैकेंसी की बात किया जाए और उस वैकेंसी पे अगर कोई मामला कोर्ट में ना जाए तो ये <laughs> होना असंभव है। तो जो कोर्ट का निष्कर्ष था पटना हाई कोर्ट का, उस पर फिर से कई सारे बच्चों का जो है नाराज़गी भी था और कुछ ऐसे भी जो मतलब कि कैंडिडेट है उनका मानना था कि नहीं, निष्कर्ष जो है पटना हाई कोर्ट का सही है। तो इस दोनों के बीच में क्या होता है कि अगर हमेशा आप देखते होइएगा कि कई सारे ऐसे प्रतियोगिता होते हैं जिसमें दो पक्षों के बीच अगर होता है तो हमेशा प्रत्येक पक्ष चाहता है कि हमारी जीत हो, चाहे वो फर्स्ट पक्ष की बात किया जाए या दूसरे पक्ष की बात किया जाए। तो हुआ यूँ कि जो पटना हाई कोर्ट का डिसीजन निकला, उस डिसीजन से कुछ ऐसे भी कैंडिडेट थे जो अपना मतलब कि खुशी व्यक्त किए और जाहिर सी बात है कि होना भी चाहिए। लेकिन हुआ यूँ कि कुछ ऐसे भी व्यक्ति है जो हाई कोर्ट के डिसीजन के बाद उनमें नाराज़गी आई और वो मामला चले गया है आपका सुप्रीम कोर्ट। तो देखते हैं एसएलपी नंबर के बारे में हम आपको यहाँ पे बतला ही दिए हैं कि जो एसएलपी नंबर है आपका जीरो एक दो चार तीन जीरो दो हज़ार चौबीस, जो डिम्पल कुमारी वर्सेस अर्चना कुमारी का है, जो सुप्रीम कोर्ट का आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखते हैं कैसे क्या डिसीजन आता है। जुलाई में इसका हियरिंग होना तय है और जो जजमेंट आएगी माननीय न्यायाधीश महोदय के द्वारा, जो सर्वोच्च न्यायालय के जजमेंट जो होता है वो आप सभी को मालूम होगा कि पूरे भारतवर्ष के लिए सर्वमान्य होता है। तो जाहिर सी बात है कि जो निष्कर्ष निकलेगा सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा, उसी के तहत फिर अब बहाली होना है। तो हमारे साथ जुड़े रहें, जैसे ही अगर कोई सर्वोच्च न्यायालय का फैसला आता है तो हम आपके समक्ष रखेंगे। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। वंदे मातरम। Thank you for watching.